हाय एवरीवन, कई सारी महिलाएं बोलती है कि मैडम पीरियड मिस होने से दो दिन पहले अगर मैंने pregnancy test कर लिया तो क्या मेरा रिजल्ट बिल्कुल सही आएगा या नहीं आएगा। तो देखिए, पीरियड मिस होने से दो दिन पहले अगर आप pregnancy test कर लेते हैं तो आपका टेस्ट बहुत ही कम चांसेस है कि वो पॉजिटिव आएगा। पॉजिटिव कब आता है? पीरियड मिस होने के चार से पाँच दिन के बाद में। अगर आप पीरियड मिस होने से दो दिन पहले या पाँच दिन पहले अगर आप टेस्ट कर लेते हो तो आपका टेस्ट एवरी टाइम नेगेटिव आएगा। तो पीरियड मिस होने से पहले टेस्ट करने से कोई भी फायदा नहीं रहता है। अगर आपको एक्यूरेट रिजल्ट चाहिए, आप ये चाहते हो कि मुझे एक ही बार में क्लियर हो जाए कि मैं प्रेग्नेंट हूँ या नहीं हूँ, तो पीरियड मिस होने के पांचवें दिन पे आप टेस्ट करिए और वो मॉर्निंग का सैंपल लेकर के करिए, ताकि आपको एक ही बार में पूरी अच्छे से क्लियरिटी मिल जाए। अगर उसमें दो लाइन आती है तो इसका मतलब होता है कि आप प्रेग्नेंट है। अगर उसमें एक लाइन आ रही है और वो एक लाइन सिर्फ सी की तरफ आ रही है, टी की तरफ कोई लाइन नहीं है, तो इसका मतलब कि आप प्रेग्नेंट नहीं है। पर अगर उसमें सी की तरफ कोई लाइन नहीं बन रही, टी की तरफ सिर्फ एक लाइन बन रही, तो आप उसको नेगेटिव मत समझ लेना, वो आपके कार्ड इनवैलिड है, यानी कि खराब लाइन है। तो आपको दोबारा से नया pregnancy test कार्ड लाना है, फिर अपनी दोबारा से जांच करना है। तो आपको पीरियड मिस होने से पहले pregnancy test करके कोई मतलब नहीं है।